हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अभी जो सारे आईपीओ चल रहे हैं उनके लेटेस्ट ग्रे मार्केट के प्रीमियम और सब्सक्रिप्शन के अपडेट की। और दोस्तों बात करें टीवीएस सप्लाई चेन के आईपीओ की, उसमें अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में आखिरी दिन था, बहुत ही कम हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। अगर देखा जाए मतलब अभी जितने भी आईपीओ थे उनमें से सबसे कम रेस्पॉन्स जो है टीवीएस सप्लाई चेन के आईपीओ को ही मिला है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी इतनी खराब नहीं है, पर क्या है कि जो इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं उसके कारण क्या है कि जो उसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो वो भी हाई नजर आ रहा है। इसके कारण इस आईपीओ को बिल्कुल भी रिस्पांस मिलते हुए देखने को नहीं मिला है आज की तारीख में भी, और पिछले दो तीन दिनों से भी कोई भी डिमांड नहीं है खास टीवीएस सप्लाई चेन के आईपीओ की। तो ये टोटल जो सब्सक्राइब हुआ है दो पॉइंट पचासी गुना, सिर्फ तीन दिन के अंदर दो पॉइंट पचासी गुना ही सब्सक्राइब हुआ है। और मैंने काफी टाइम बाद ऐसा आईपीओ देखा है जो बहुत कम सब्सक्रिप्शन इसको देखने को मिला है। तो इस पर जो पैसे लगे हैं तीन दिनों के अंदर तेरह सौ सतहत्तर करोड़ रुपए, सिर्फ तेरह सौ सतहत्तर करोड़ रुपए, जो मतलब टीवीएस ग्रुप की रेपुटेशन है उस हिसाब से बहुत कम इसको सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। और दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों ने इस आईपीओ में अप्लाई किया है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों इस आईपीओ के कम सब्सक्रिप्शन का कारण भी यही है, मैंने आपको बताया, एक तो ग्रे मार्केट का प्रीमियम कम था। ग्रे मार्केट का प्रीमियम कम होने का कारण क्या था? वैल्यूएशंस हाई नजर आ रही थी, क्योंकि वैल्यूएशंस इसीलिए हाई नजर आ रही थी क्योंकि ये कंपनी जो है लगातार लॉस जनरेट कर रही थी। इस साल भी जो प्रॉफिट हुआ है बहुत कम प्रॉफिट हुआ है, इस कारण क्या है कि इसका प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो काफी हाई नजर आ रहा था। बाकी कंपनी देखा जाए तो सेक्टर वाइज ठीक है, मतलब मुझे ऐसी कंपनी नजर आ रही है कि लिस्टिंग के बाद इस पर हम नजर बना के रख सकते हैं। अगर ये डाउन जाता है तो क्या है कि इसके अंदर फ्रेश बाइंग करने की उम्मीद रख सकते हैं। तो अभी इस पर मैं नजर जरूर बना के रखूंगा, मतलब आने वाले टाइम में अगर लिस्टिंग होती है डाउन जाता है तो मैं सोचूंगा इस पर खरीदना है नहीं खरीदना है, क्योंकि कंपनी काफी इंटरेस्टिंग है और सेक्टर इसका अच्छा है और अपने सेक्टर के अंदर लीडिंग कंपनी है। फिर दोस्तों क्यूआईबी पोर्शन एक पॉइंट सैंतीस गुना ही सब्सक्राइब हुआ है, कोई इंटरेस्ट खास नहीं बताया गया है क्यूआईबी से। एनआईआई पोर्शन दो पॉइंट चौवालीस गुना, उन्होंने भी कोई खास इंटरेस्ट नहीं लिया। रिटेल पोर्शन सात पॉइंट उन्नबे गुना, सिर्फ दस परसेंट था, इसी कारण सात पॉइंट उन्नबे गुना भी ज्यादा नजर आ रहा है, तो उनके द्वारा भी कोई खास रिस्पॉन्स नहीं है। अब टोटल ये दो पॉइंट पचासी गुना बहुत कम हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है इस आईपीओ के अंदर। फिर दोस्तों बात करें ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो पांच रुपए पर शेयर, छिहत्तर शेयर का लॉट है, तीन सौ अस्सी रुपए एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज सिर्फ दो से ढाई परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, बहुत ही कम इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम हो गया है। फिर दोस्तों बात करें जो सोलह अगस्त को जिस आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है, एसबीएफसी फाइनेंस का आईपीओ सोलह अगस्त को ये शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट होने वाला है। कल की तारीख में पंद्रह अगस्त को छुट्टी होगी, सोलह अगस्त को ये शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट हो जाएगा। तो इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम सत्ताईस रुपए पर शेयर, लगातार ग्रे मार्केट का प्रीमियम जो है डाउन होता जा रहा है। अभी मार्केट भी डाउन है, कुछ सेलिंग प्रेशर भी है एफआईआईज के द्वारा, बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के द्वारा, क्योंकि जब भी मार्केट हाई होता है उसके बाद क्या है कि प्रॉफिट बुकिंग होती है, प्रॉफिट बुकिंग होती है तो सेलिंग प्रेशर बढ़ता है, तो ये कारण भी कुछ होते हैं कि ग्रे मार्केट का प्रीमियम डाउन हो जाए, इसीलिए मैं कहता हूँ मिनिमम बीस परसेंट हो तो क्या है कि अप्लाई करते हैं तो गिर गिर के दस परसेंट भी आ जाए, पाँच परसेंट भी आ जाए तो ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। जिसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम सत्तर परसेंट से ऊपर का था तो डाउन हो के अब क्या है कि करीबन सैंतालीस परसेंट के आसपास आ गया, मतलब सत्ताईस रुपये पर शेयर है, दो सौ साठ शेयर का लॉट है, करीबन सात हज़ार बीस रुपये एक लॉट पर फायदा बता रहा है। आज की तारीख में अगर परसेंटेज वाइज देखते हैं तो सैंतालीस फोर्टी सेवन परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। हालांकि देखा जाए तो काफी बढ़िया है ग्रे मार्केट का प्रीमियम, पर फिर भी जो सत्तर परसेंट चल रहा था उससे अब डाउन होता जा रहा है, तो ये थोड़ी सी चिंताजनक बात है। पर मैंने आपको बताया भी था, लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी वाला वीडियो बनाया हुआ है कि भाई मुझे हो सकता है, उम्मीद है कि भाई डाउन खुल सकता है, मतलब बीस से पच्चीस रुपए का प्रीमियम देखने को मिल सकता है एक शेयर पर, पर बाद में हो सकता है इस शेयर के अंदर थोड़ी बहुत हमें तेजी देखने को मिले, ऐसे आसार हैं। फिर दोस्तों कॉनकॉर्ड बायोटेक का आईपीओ, उसकी लिस्टिंग अठारह अगस्त को होने वाली है। इसके लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी पर मैं जल्दी ही वीडियो बनाऊंगा। और इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी डाउन होता जा रहा है, सौ रुपए पर शेयर, बीस शेयर का लॉट है, दो हज़ार रुपए जैसा एक लॉट पर फायदा बता रहा है। तो परसेंटेज वाइज देखते हैं करीबन तेरह चौदह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। इसका भी ग्रे मार्केट का प्रीमियम बहुत कम चल रहा है और उम्मीद है कि इन दोनों आईपीओ में नुकसान नहीं होना चाहिए, मतलब जिन लोगों ने अप्लाई किया है, जिनको मिला है तो उनको फायदा तो मिलना ही चाहिए। फिर दोस्तों दो अपकमिंग आईपीओ आने वाले हैं, पिरामिड टेक्नोप्लास्ट का आईपीओ, एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज का आईपीओ। और दोस्तों इनका भी ग्रे मार्केट का प्रीमियम ठीक चल रहा है। अगर ऐसे आईपीओज वगैरह में अप्लाई करने के लिए आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास भी डीमेट अकाउंट नहीं है, आप अपने अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ाना चाहते हैं तो घर के अलग अलग फैमिली मेंबर्स के डीमेट अकाउंट से अप्लाई कीजिए, एप्लीकेशन ज़्यादा लगेगी, इससे क्या है कि अलॉटमेंट के चांसेस थोड़े से बढ़ेंगे। तो आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास भी डीमेट अकाउंट नहीं है तो बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। एंजल, अपस्टॉक्स और धन के साथ बिल्कुल फ्री में खुलवा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों Instagram पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा और Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट मिलता रहे, वहां पर जानकारी और वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो दोस्तों पिरामिड टेक्नोप्लास्ट का आईपीओ अठारह अगस्त को ओपन होने वाला है, बीस रुपए पर शेयर, नब्बे शेयर का लॉट है, अठारह सौ रुपए एक लॉट पर फायदा बता रहा है, परसेंटेज वाइज बारह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो देखा जाए तो अभी अप्लाई करने के लिए थोड़ा रिस्की है, मिनिमम बीस परसेंट का क्राइटेरिया होता है तो अभी कम है। फिर दोस्तों एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज जिसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम करीबन चालीस रुपए पर शेयर चल रहा है और एक सौ तीस शेयर का ये लॉट है, तो करीबन बावन सौ रुपए मतलब फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज थर्टी सेवन परसेंट मतलब सैंतीस परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो अभी जितने भी आईपीओ चल रहे हैं उनमें से एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज की डिमांड सबसे ज्यादा चल रही है। उसकी रिव्यू का वीडियो आपको कल या परसों तक मिल जाएगा। और दोस्तों बात करें SME IPOs के अंदर, तो अभी SME IPOs में अंदर किसी भी की खास डिमांड नहीं है। मैं मिनिमम कहता हूं पचास से साठ परसेंट डिमांड हो तो ही SME IPOs के अंदर अप्लाई करने का सोचना चाहिए। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूं हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। Telegram, Instagram और फ्री में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है।